तो दोस्तो आज किस वीडियो में हम बताने वाला दोस्तों कि जैसे कि यह फोटो एदेख सकते हैं यह मेरा ओरिजिनल फोटो है मैं इसका बेगराउंड रिमोप करके दोस्तों यहां पर देख सकते हैं आप किसी फोटो का बेगराउंड लगा सकते हैं सारा कुछ बताने वाल इस वीडियो हम जाए सकते यह मेरा फोटो था मैं इसका बैगराउंड हटा के दोस्तों यह लगा है आप चाहते तो इसका बैगराउंड और भी दूसरा भी कुछ लगा सकते जो आपको सही लगे डाउनलोड करके यहां पर लगा सकते चलिए देखते कि इस तरह से लगा जात देखते तो यहां पर है मैं उसको आपन कर लेता हूं जैसे उपनी करेंगे तो कुछ इस तरह के इंटरफेस आपके सामने आजा यहां पर लेकाना एक लिए उस फोटो नहां पर लेका देखते यहां पर अुपको इंसार्ट पर इससिति हैं प्णिक्राइब ने तो में प्रिक्चर पर जैसे क्लिक करेंगे दोस्तों यहां पर आपका फाइल मेनेजर उपन हो जाएगा यानि कि जहां भी आपका फोटो दोस्तों वहां से फोटो ले लेंगे ठीक है यहां से दोस्तों मैं फोटो ले लेता हूं कोई से फोटो ले लेता हूं कोई से फोटो ले लेत अब दोस्तों जैसे कि आपको दिख रहूँ इस फोटो का हम ले लेते या और यहां पे इंसर्ट कर देते हैं तो हमारा देखेंगा दोस्तों फोटो आ चुगा है। ये फोटो बने होड़ा है, आप इसको मूब करना कोको सेज करेंगे। ये जलिखेंगा है hundred फोटो जैसे सेलेक्ट हो जागा दोस्तों यहां पर कॉप्सन मिल लेगा फॉर्मेट अब का ठीक है फॉर्मेट पर किलिक करेंगे और यहां पर एक उप्सन मिल लेगा रैप टेक्स्ट का ठीक है इस वाले पर आएंगे और यहां पर बहुत सरा अप्सन मिल जागा यहां पर क लिए करेंगे अब मेरा फोटो यह मूव होना इस्टाट हो चुका है जिसका साइज थोड़ा हम कर देते दुस्तों तक आपको दिखेगा और मैं देख सकते यह हमारा फोटोहंख साहते है कि आप चाहते है दोस्तोंकि फोटोकंकरों करना है फोटो की वाइक गरांट सेलेक्ट कशेयरें तो है फोटो को लेक्ट करेंडियाrit है ते इस तरह से मेरा फोटो सेलेक्ट हो चुए है यहां पे फॉर्मेट आप आयाएगा और इसके अंदर एक आपसर मिल जाएगा दोस्तो रिमूब एकगराउंड की कलिक करेंगे दोस्तो यहां पे आ चुके हैं इस तरह से अब देखें यहां पे जो लाइनिंग इसको पगर क कर देते हैं कि आप देखें कि इस तरह सेड़करव कर लेना है मैं नीचे थे भी नगया हुआ कि जैतना विद्द करना है हुआ है ठीज है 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 थ्रएस ना हम लोग और कम कर देंग好啦 कि अब देखिर दोस्तों की लोग तरह से हो चुका है अब दोस्तों हमारा तो नीचे का वेगराउं अच्छी तरह सलेक्ट हो चुक है लेकिन दोस्तों यहाँ पर देख सहते हैं जो कलर है यहां बाल पर आचुका है तो दोस्तो इसको हटा लेना है इस तरह से जहां जहां भी आपको इसको अप्सक्राइब करेंगे आप देखें दोस्तो यह हमारा बैगराउंड हो चुका है अब लाना हमको बैगराउंड लगाना है लगाने के लिए आपको पहले इसके साज में बढ़ा देता हूं ताकि मैं फोटो को थोड़ा साइड में कर लिता हो दोस्तो है अब एक बार फोटो को एक बपर आपक्लिक कर लेंगे चली मैं पहले से ईपले लेता हूं इस उसके लिए यहां पर जाएंगे इंसर्ट पर Str sacrificat और यहां पर दोस्तों अगर फ़ोज्द कोई लगाना चाहते है क शेप्स का ठीक है और यहां से रेक्टेंगल ले लेंगे और यहां दोस्तों रेक्टेंगल को इस तरह से पकरके आपको ड्रेक कर लेना है फोटो के कॉडिंग अब देखेंगे दोस्तों कि हमारा रेक्टंगल आ चुका है तो रेक्टंगल आ चुका है तो यहां पर आपको पहले फोटो का साइज देख लेना है मैं फोटो पर किलिक कर देते हैं यह फोटो है तो फोटो पर किलिक करेंगे और इसका साइज देख लेंगे कितना साइज है तो दोस्तों यहां पर आपको मिल जाएगा मैं आपको दिखानी कोसेश कर रहा हूं format टाप के अंदर जाएंगे और यहां पर देख सकते हैं 9 इंच देख सकते हैं इसका जो हाइट है 9 है और इसका वीरत जिए पॉइंट 5.06 है तो आपको इसको याद कर लेना है नाइन इसका हाइट है इसी तरह दोस्तों आपको याद कर लेना जो भी आपको फोटो का साइज होगो पहले देख लेना तो मेरा फोटो का साइज है दोस्तों 9 और 5.06 तो मैं एक बार इस पर सेलेक्ट करूंगा जो हमने यहां पर सेप लिया तो उस पर और यहां पर जाएंगे अब दोस्तों कि हमारा बैगराउंड जितना था इमेज होता है हमारा बैगराउंड भी आ चुका है अब सिंपली क्या करना है दोस्तों कि आपको इस वाले को पकरना है और पहले इमेज को इस पर लागी इस तरह से रख देना है आप देखें दोस्तों आ चुका है आप दो जूमिन करके दिखा रहा हूं ठीक यह ब्रेक में चला गी हुआ है अब इसको अच्छी तरह थे आपको यहां पर सेट कर लेना ठीक है और कीबॉर्ड में अरो बटन मिल जागा उससे भी आपको इसको अच्छी तरह अलग करना चाहते हैं दूसरा कलर लगाना जाए तरह यहां से है तो चलिए मैं कोई एक से बैगराउंड ले लेता हूँ जैसे कि मैं यहां पर बुलू ले लेता हूँ और उसके दूस्तों यह फोटो को सेलेट करके अच्छी तरह यहां पर मैं फीट कर देता हूँ अब देखें दूस्तों अच्छी तरह रजिस्ट होने वाए दुस्तों अगर मैं फोटो को मूब कर रहा हूं तो मेरा बैग्राउंड मूब नहीं हो रहा है अगर मैं बैग्राउंड को मूब कर रहा है तो फोटो मूब नहीं हो रहा है देख रहते हैं ठीक है तो इसको मूब करने के लिए पहले दूनों को सेलेक्ट करना परेगा चलिए सेलेक्ट कर लेते उसके लिए आपको सिंपली आपको एक बार फोटो को पर किलिक करना है और उसके कंट्रोल के साथ आपको यानि कि इस वाले को सेप को सेलेक्ट कर लेना है एक बार फोटो को सेलेक्ट कर लेंगे उसके कंट्रोल के साथ आपको यह सेप को सेलेक्ट कर लेना ह यह माउस से एक बार किलिक करना है यानि हो उसके बाद माउस से किलिक करेंगे आप देखें दोस्तों हमारा दोनों फोटो सेलेक्ट हो चुका है यानि एक फोटो और एक रेक्टेंगल दोनों हमारा सेलेक्ट हो चुका है अब दोस्तों सेप सेलेक्ट होने के बाद आपको यहां पर एक और पिक्चा टूल का ठीक यहां देख सेते हैं पिक्चा टूल फॉ इतना भी आप रखना है यहां पर लाके रख देंगे अब दोस्तों साइड में किलिक कर दीजिए अब हम फोटो को पकर करेंगे हमारा डख सकते दोस्तों की बेगराउंड भी साथ में जा रहा है अब इसको दोस्तों सेब कर सकते हैं जाएंगे यहां सेब पर फाइल पर जाएंगे दोस्तों यहां पर सेब करके इसको जहां भी आपको सेब करना है सेब कर सकते हैं तो दोस्तों अगर वीडियो देखने को चैनल सब्सक्राइब कर दीजिए अगर दोस्तों चाहते हैं कि थो आवोगा नेच्ट देदे तो दोस्तों मैं बतावगा कि क्स तर्स चेहरा को